Good morning, MPS motivators में आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर है रीजनिंग के कुछ नए क्वेश्चन के साथ। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक विशिष्ट कोड भाषा में S T R A I N को H G I Z R A लिखा जाता है। इस कोड भाषा में फ्रंट को किस प्रकार लिखा जाएगा? ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे क्या किया है। एस एच एस कितने नंबर पे आता है? 19 पे, और एच आता है 8 पे। ठीक है, तो यहाँ हमको देखने को मिल रहा है कि 19 और 8 को ऐड करेंगे तो 27 आता है। तो हम पिछले वीडियो में आपको बताए होंगे, तो अपोजिट में रूल होता था क्या कि जो भी लेटर का जो जिस स्थान पे वो आता है उसको जोड़ेंगे तो आपस में 27 आएगा। आपस में जोड़ने पे 27 अगर आ, आ गया तो वो एक दूसरे का अपोजिट होगा। ठीक है, अगर जो लोग इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं फिर से, तब ये समझने में आसानी होगी। तो अपोजिट होता है तो एस का अपोजिट एच होता है, उसमें हम एक ट्रिक भी बताए थे, उफ बाय लव आज पी के मैंने shirt shirt D X C W J Q. ठीक है, तो ये बताए थे हम, उसी अनुसार एस का अपोजिट एच होता है, टी का अपोजिट जी होता है, आर का अपोजिट आई होता है, ए का अपोजिट जेड होता है, आई का अपोजिट are होता है और एन का अपोजिट एम होता है। ठीक उसी प्रकार हमको भी इसका भी अपोजिट लिखना होगा। तो एफ का अपोजिट उफ यू होता है, यू हम देखेंगे किस किस ऑप्शन में है, ये ऑप्शन तो पहले ही खत्म हो जाएगा। यू अब इस दोनों में है, अब इस दोनों में देखेंगे कौन होगा। ठीक है, तो एफ जो है वो उसका उफ, एफ का अपोजिट you, तो यू वाला ये दोनों अभी लेकर चलेंगे हम। आर है तो आर का अपोजिट होता है I R. ठीक है, आर का अपोजिट आई होता है, तो देखेंगे सेकेंड नंबर में आई किसमें है, तो इसमें है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन हम पूरा को चेक करेंगे, ये भी आंसर नहीं होगा, तो पूरा को चेक करेंगे हम। ओ का अपोजिट होता है love, L O, L O V, trick में बताए थे हम, एल ओ वी, एल का अपोजिट ओ और भी का अपोजिट ई, तो ओ का अपोजिट एल होता है, एन का अपोजिट एम होता है, मैंने, मैंने था ना उसमें एम का अपोजिट एन और टी का अपोजिट जी। ठीक है, तो फ्रंट को हम U I L M G लिख सकते हैं इसके अपोजिट में, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि ऑब्जेक्ट को T C E J B O लिखा जाता है और उसी तरह पोल को ई एल ओ पी लिखा जाता है तो नंबर को किस तरह लिखा जाएगा। इसमें देखेंगे हम क्या किया है, इसमें कुछ नहीं किया है, इसमें अपोजिट क्रम में लिख दिया है। जैसे इधर ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है तो ऑब्जेक्ट को अपोजिट करके ये अपोजिट क्रम में लिख दिया है। T C E J B O, मतलब O B J E C T object उल्टा लिख दिया है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पोल में भी देखेंगे उल्टा करके लिख दिया है क्रम में ई एल ओ पी। तो उसी प्रकार हम नंबर को भी लिखेंगे तो नंबर को लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, R E M, R E M देखेंगे किसके किस में, सबसे पहले तो आर देखेंगे किसमें है, तो आर एक ये तीन में है, तो ये तो पहले खत्म हो गया। आर के बाद ई देखेंगे किसमें है, इसमें है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। चेक कर लेंगे R E B M U N, तो R E B M U N इस ऑप्शन में, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, श्रृंखला में अगली संख्या ज्ञात कीजिए। 14, 19, 29, 44 और 64 है। इसमें देखेंगे क्या किया है, इसमें देखेंगे क्या किया है। 14 से 90 तक आने में 5 ऐड किया है, ठीक है। 19 से 29 आने तक में 10 ऐड किया है, 29 से 44 जाने में 15 ऐड किया है, 44 से 64 आने में 20 ऐड किया है। ठीक उसी प्रकार 64 से अगला पद ज्ञात करने के लिए कितना ऐड करेगा, 25 ऐड करेगा, मतलब पाँच पाँच स्किप करते जा रहा है। तो इसमें हम 64 में 25 जोड़ेंगे तो मेरा हो जाएगा 89, जो ऑप्शन नंबर सी है यही हमारा आंसर हो जाएगा। देखते हैं next question, question number four. Question है हमारा, दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों को चुनिए। M A N is to N C Q दिया हुआ है, proportion to T A P is to what दिया हुआ है, तो इसमें हमको वाट का वैल्यू निकालना है। तो देखेंगे इसमें क्या किया है, यहाँ देखेंगे एम से प्लस वन किया है तो एन लिखा है यहाँ पे, फिर ए से प्लस टू किया है, ए बी सी लिखा है यहाँ पे, फिर एन से प्लस थ्री किया है, यहाँ पे एन ओ पी क्यू लिखा है। ठीक है, मतलब पहले एक बढ़ाया, फिर दो बढ़ाया, फिर तीन बढ़ाया। ठीक उसी प्रकार टैप में भी हम उसी तरह बढ़ाएंगे, इसमें एक बढ़ाएंगे, इसमें दो बढ़ाएंगे और इसमें तीन बढ़ाएंगे। तो इसमें एक बढ़ाएंगे तो टी में बढ़ाएंगे एक तो यू हो जाएगा, और ए में बढ़ाएंगे दो तो सी हो जाएगा, और पी में बढ़ाएंगे तीन तो एस हो जाएगा। ठीक है, तो U C S option number D हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? मतलब यहाँ क्वेश्चन मार्क जो दिया है इसके जगह पे कौन सी संख्या आएगी? तो इसमें चेक करेंगे हम क्या किया है। तो देखेंगे इसमें थर्टी नाइन कैसे आया है। तो अगर इस सबको जोड़ेंगे, छः चार दस पाँच पंद्रह तीन अट्ठारह नहीं आया है। अट्ठारह का अगर दो गुना करेंगे तभी नहीं आया है। देखते हैं हम इस दोनों को गुना करके और इस दोनों को गुना करके और जोड़ के देखते हैं, ठीक है। Six into four plus five into three क्या किया है, तो यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस फिफ्टीन क्या हो जाएगा थर्टी नाइन। तो यहाँ थर्टी नाइन लिखा है, ठीक है। इसमें चेक करेंगे seven into two plus eight into five, fourteen plus forty, fifty four यहाँ लिखा है। ठीक उसी प्रकार यही रूल यहाँ भी अप्लाई करेंगे, four into three plus seven into eight, ठीक है। फोर इंटू थ्री ट्वेल्व और plus seven into eight fifty six, जोड़ेंगे इसको हो जाएगा सिक्सटी एट, जो मेरा ऑप्शन नंबर बी है यही है, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।